हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू बैए चैनल आज की वीडियो में आप लोग के साथ share करने वाली हूँ कि आप कंदे की सिलाई कैसे कर सकते हैं कुर्ति स्टिच करते वक्त आप कंदे की सिलाई कैसे करें कि आपका कंदा गिरे ना या फिर बिलकुल सेट बैड जाए तो काफ चाहिए आपके साथ यह शेयर करने वाली हूं तो उसके लिए देखिए मैंने यह फ्रेंट वाला नेक बिल्कुल अच्छे से बना लिया है और यह नेक की वीडियो मैं जल से जल आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने यह कैसे बनाया है बहुत ही सिंपल एंट्रेंडी सा नेक डिजाइन है जो कि आप अपने प्लेन सूट पर भी बना सकते हैं और यहां पर देखिए हमने अपना बैक नेक को भी इसी तरीके से रेडी कर लिया है बट इसको हमने अभी अंदर की दरफ फोल्ड नहीं किया है तो आपको आगे वाला जो फ्रेंट वाला नेक है व नेक है वह बने होने चाहिए और मैं भी पहले बहुत जादा गल्ती करती थी अपने कंदेस की सिलाई करने में बट अब मैं चाहते हूं आप लोग वह गल्ती बिल्कुल भी ना दो रहा है तो इस तरीके से आपको अपने नेक को रख लेना है जो आपके सीधे वाले साइड हैं वह आपको अंदर की तरफ रखने हैं और देखें इसको हम एक बार इस तरीके से पलट लेंगे यहां पर मैं आपको बता लुए यह वाला जो स्टैप है यह सबसे में स्टैप है अभी मैंने नेक को अंदर की तरफ फोल्ड नहीं किया तो आप इसको देखें जो बुकर साइड्स को आगे वाली साइड्स से अगर आपका छोटा बड़ा भी है तो भी कोई बात नहीं बढ़ आपको बुकरम वाली साइड्स से बिलकुल मिला के रखना है इसे अब एक पैर का मार्जन लेते हुए हमें यहां पर सिलाई लगानी है तो देखें यहां पर जो हम एक स्टेप करेंगे यह थोड़ा सा इंपोर्टेंट स्टेप है तो आप इसको जरा ध्यान से देखिएगा यह जो हमारा बुकरम है अब इसको आपको उपर वाली साइड के तरफ हमारा जो फ्रेंट वाला नेक था उसके उपर देखें इस तरीके से चड़ा लेना है और जैसे कोई अच्छा सा डिजाइन बना रहे हैं तो आप यह वाला कंदी क्यों स्टिच कर सकते हैं मैं यह पर डबल सिलाई लगा रही हूं जिससे कि यह हमारी कंदी की सिलाई है वो पक्की हो जाए और इस तरीके से हमने अपने दोनों साइड पर देखें सिलाई लगा ली है अब बहुत ही सिंपल और असान तरीके से हमारे जो दोनों कंदे हैं वो कुछ इस तरीके से आ जाएंगे अब आपका जो बैक नेक है उसको पीछे के तरफ पलट दीजिए और यहां पर बड़े टाके की सिलाई लगा लेंगे जिसको आम बाद में निकाल देते हैं और यहां पर फ्रंट एंड जो बैक नेक है वो बना कर बिल्कुल आपको रेडी कर लेना है बट अभी आपको इसे पीछे की साइड के तरफ पलटना नहीं है फोल्ड नहीं करना तो देखे हमने फ्रंट एंड बैक नेक दोनों बना लिये हैं इसके नेक हमने बना लिये हैं बुकरम के सा पर आपको एक पैर का मार्जन लेते हुए पूरा बुकरम तक आपको पूरा इसको स्टिच कर लेना है यह देखें इस तरीके से तो यह बहुत ही फिनिशिंग से आपका रेडी होगा और यहां पर कोई भी एक्स्ट्रा आपको इंटरलॉक की जरुद नहीं पड़ेगी बहुत ही फिनिशिंग से यह वाला जो मैथड है और अगर आपके पास इंटरलॉक मशीन नहीं है तो आपको इंटरलॉक भी करने की इस पर जरुद नहीं होती दोनों साइड आपको फोल्ड करने के बाद इसके नेक को अब जो हमने बुकरम वाला पाट था इसको अंदर के तरफ पलट देना है और यहां पर हम लगा और यह वाला जो मैथट है यह भी बहुत ज़द फिनिशिंग वाला है इसमें आपका जो भी कंदे वाला साइड है वो आपको पीछे की साइड के तरफ रखना है तो इस तरीके से हमारे दोनों कंदे जो है वो स्टेज होकर तयार हो गए है आई होब कि आप लोग को